नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ojaank ias academy में। लास्ट का जो सेशन हमारा चल रहा था मैपिंग का, उसके अंदर हमने मध्य प्रदेश को कवर किया था और उसका कुछ पार्ट जो है वो बच गया था, तो उसे हम आज कवर करने जा रहे हैं। लेकिन उसे कवर करने से पहले कुछ कोर्सेज जो हमारे अवेलेबल हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। जो बच्चे प्रीलिम्स से घबरा रहे हैं, प्रीलिम्स का डर लग रहा है, उनके लिए प्रीलिम्स स्पेशल बैच जो है वो हमने लॉन्च कर दिया है। जो भी बच्चे इसे ज्वाइन करना चाहते हैं जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लें। History Kumar Nalin sir cover करवाएंगे, पॉलिटी विजेंद्र सर कवर करवाएंगे, इकोनॉमी कुसुम मैम कवर करवाएंगे, ज्योग्राफी मैं कवर करवाऊंगा, साइंस वैभव सर कवर करवाएंगे और करंट अफेयर्स वाला पार्ट जो है ojaank sir and Kusum ma'am आपको कवर करवाएंगे। बाकी की डिटेल आप दिए हुए नंबर पर कॉल करके ले सकते हैं। जीएस मेंस का बैच जो कि प्रीलिम्स और मेंस का कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया जाएगा। इसके अंदर पेपर वन से लेकर के पेपर फोर तक का कंप्लीट सिलेबस आपको कवर करवाया जाएगा। लाइव क्लासेस आपको अवेलेबल होंगी ओजांक एनी टाइम लर्निंग ऐप जो है हमारी, उसके ऊपर एक साल की वैलिडिटी के साथ वो क्लासेस मिलेंगी, ताकि आप उनको फिर से देखना चाहें तो भी आप देख सकते हैं। बाकी की डिटेल आप दिए हुए नंबर पर कॉल करके ले सकते हैं। कॉन्सेप्टर बैच ट्वेल्थ क्लास के बाद कैसे आईएएस की तैयारी करें, ये पूरा सिखाया जाता है आपको। ओजांक सर खुद इस कोर्स को गाइड करते हैं और उनकी गाइडेंस में सारी चीज़ें जो है वो आपको सिखाई जाती है। एडमिशन के कुछ ही दिन बाकी हैं, जल्दी से जल्दी इसे ज्वाइन करें। दिए हुए नंबर पर कॉल करके बाकी की डिटेल आप ले सकते हैं। NCERT आंदोलन बैच हमारा एक बहुत ही सक्सेसफुल बैच, जिसके अंदर NCERT को पढ़ने की क्या अप्रोच होती है, खुद ओजांक सर आपको गाइड करते हैं कि किस तरीके से NCERT को पढ़ा जाता है और बहुत ही नॉमिनल फीस में आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा रखा है, that is six thousand rupees. तो आप इसको अगर ज्वाइन करना चाहते हैं दिए हुए नंबर पर कॉल करके और डिटेल जानना चाहते हैं तो भी कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर। कॉन्सेप्टर ईसीएस बैच हमारा बहुत ही सक्सेसफुल बैच, जिसमें कि कंप्लीट प्रीलिम्स प्लस मेंस की प्रिपरेशन करवाई जाती है। किस तरीके से क्या तरीका होगा हमारा, किस तरीके से हम बुक्स को पढ़ेंगे, किस तरीके से कॉन्सेप्ट क्लैरिटी करेंगे, सारी चीज़ें जो है वो आपको सिखाई जाती है। आंसर राइटिंग किस तरीके से की जाती है, इंटरव्यूज में हमारा एटीट्यूड जो है वो किस प्रकार का रहता है, हर एक चीज़ जो है वो आपको सिखाई जाती है। लाइव क्लासेस होंगी आपकी ओजांक एनी टाइम लर्निंग ऐप के ऊपर। कुछ ही दिन इस बैच के बंद होने में, एडमिशन बंद होने में बचे हैं, तो जल्दी से जल्दी आप इसे ज्वाइन कर लें और बाकी की डिटेल दिए हुए नंबर पर कॉल करके ले सकते हैं। आंसर राइटिंग मेंस के बच्चों के लिए जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बच्चे बहुत ज़्यादा घबराते हैं, सर हमें आता सब कुछ है लेकिन लिख नहीं पाते, तो आंसर राइटिंग किस प्रकार से की जाती है, किस तरीके से ज़्यादा मार्क्स लाए जाते हैं, क्या क्वेश्चन की डिमांड होती है, उसे कैसे समझें, उसके अनुसार कैसे आंसर लिखें, ये सब कुछ जो है ओजांक सर खुद आपको सिखाते हैं कि क्या अप्रोच होगी, किस तरीके से हम ये सारा काम करेंगे। ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, बहुत ही नॉमिनल फीस है इसकी, फाइव थाउजेंड रुपीज़ प्लस इसमें आपको एक साल की योजना जो है, योजना मैगजीन जो है वो भी आपको कवर करवाई जाएगी। लाइव क्लासेस होंगी एनी टाइम लर्निंग ऐप पर, डिटेल आप इस नंबर पर कॉल करके ले सकते हैं। Grammar course, Ravi Bajaj sir का कोर्स जो है वो आप ले सकते हैं। ग्रामर से अगर आप डरते हैं इंग्लिश ग्रामर से तो आप इसे ले सकते हैं। फोर थाउजेंड रुपीज़ की नॉमिनल फीस का कोर्स है, बहुत ही अच्छा कोर्स है आप लोगों के लिए और सिक्सटीन फेब से इसकी क्लासेस जो है वो स्टार्ट हो रही है।
तो अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं कर सकते हैं, दिए हुए नंबर पर कॉल करके बाकी की डिटेल ले सकते हैं। करंट अफेयर्स टेस्ट सीरीज जो है उसे अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। 18 मंथ, लास्ट 18 मंथ के करंट अफेयर्स जो है वो कंप्लीट उनकी कवरेज जो है क्वेश्चन की, एग्जाम की डिमांड के हिसाब से क्वेश्चंस जो हैं वो फ्रेम किए हुए हैं और 1500 से ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो इसके अंदर आपको अवेलेबल होंगे। फर्स्ट टेस्ट आप लोगों के लिए फ्री है। अगर आप इसे ज्वाइन करते हैं तो बहुत ही नॉमिनल फीस 500 रुपीज़ के अंदर ये कोर्स जो है वो आपको अवेलेबल है और डिटेल आप इस नंबर पे कॉल करके ले सकते हैं। तो लास्ट का जो हमारा सेशन हुआ था उसके अंदर मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था, मध्य प्रदेश के बारे में हम पढ़ रहे थे और एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। दो स्टेटमेंट दिए थे। Malwa plateau is located completely in Madhya Pradesh, नहीं गलत बात है, मध्य प्रदेश प्लस राजस्थान में भी इसका कुछ हिस्सा जो है वो देखने को मिलता है। तो कंप्लीटली सिर्फ मध्य प्रदेश में नहीं है, थोड़ा हिस्सा राजस्थान में भी है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट होता है। Bundelkhand plateau is located to the north of Mahadev hills, Mahadev hills के उत्तर में बुंदेलखंड का पठार जो है वो महादेव पहाड़ियों के उत्तर में स्थित है। ये स्टेटमेंट जो है वो हमारा सही होता हुआ दिखाई देता है क्योंकि बुंदेलखंड प्लेटू नॉर्थ में है, महादेव हिल्स जो है उसके साउथ में हमें दिखाई देती है। तो दूसरा आंसर जो है हमारा सही होता है, तो आंसर हो जाएगा हमारा B, that is two only. आगे का पार्ट जो है उसे कवर करते हैं। सिटीज हमें देखनी बाकी थी, शहर जो है वो देखने बाकी थे। शहरों को अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल आपको इसके लगभग मध्य में देखने को मिलेगी। भोपाल से अगर आप वेस्ट में आएंगे तो आपको महाकाल की नगरी उज्जैन देखने को मिलेगी। उसके दक्षिण में जाएंगे तो इंदौर, भारत के सबसे स्वच्छ शहरों में से एक या टॉप फाइव स्वच्छ शहरों में से एक जो है वो आपको देखने को मिलेगा इंदौर। इसके बाद इसके दक्ष-, वेस्ट में जाएंगे आपको तो धार, धार जो है वो आपको एक डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके नॉर्थ में जाएंगे तो आपको मिला दिखाई देगा रतलाम। उसके नॉर्थ में जाएंगे तो मंदसौर, अफीम के लिए भारत का सबसे ज्यादा अफीम का प्रोडक्शन, ओपियम का प्रोडक्शन करने वाला जिला है मंदसौर। उसके बाद भोपाल से हम ईस्टवर्ड बढ़ते हैं तो आपको डिस्ट्रिक्ट मिलेगा सागर, सागर शहर जो है वो दिखाई देगा। नॉर्थ में जाएंगे तो पन्ना, हीरो के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र पन्ना। उसके पास में देखेंगे सतना और रेवा, दो प्लेटूज हैं हमारे, दो छोटे छोटे पठार हैं, रेवा और सतना के पठार, जो कि यहाँ पर शहरों के रूप में भी रेवा और सतना शहर जो है वो हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। बॉर्डर पर आपको मिलेगा सिंगरौली, सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट जो है वो आपको देखने को मिलता है, जो खनिजों के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हमें देखने को मिलता है। दक्षिण में हम बढ़ेंगे तो शहडोल शहर जो है वो दिखाई देता है। उसके वेस्ट में जबलपुर, जबलपुर वाला क्षेत्र, नर्मदा नदी का जबलपुर वाला क्षेत्र जो है, जहां पर हमें भेड़ाघाट में धुआंधार वाटरफॉल जो है देखने को मिलता है।
उसके दक्षिण में अगर आप बढ़ेंगे तो बैतूल, छिंदवाड़ा, बालाघाट, ये कुछ शहर जो हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ मेजर सिटीज, प्रमुख शहर यहाँ हमें देखने को मिलते हैं। ये क्षेत्र जो है भिंड मोरेना वाला क्षेत्र जो है वो चंबल के बीहड़ के लिए, बेडलैंड्स के लिए जाना जाता है। ये वाला क्षेत्र चंबल नदी के बीहड़ यहाँ के बहुत ज्यादा प्रसिद्ध जो है वो देखने को हमें मिलते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व्स की अगर हम बात करें तो जब हम छत्तीसगढ़ पढ़ रहे थे वहीं पर मैंने एक बायोस्फीयर रिजर्व बताया था आपको, अमरकंटक अचानक मार, जो कि <clears throat> छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश दोनों में फैला हुआ दिखाई देता है। तो यहाँ मध्य प्रदेश में भी उसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। साथ ही आप देखेंगे पन्ना क्षेत्र जो मैंने अभी बताया आपको, जो कि हीरो के लिए प्रसिद्ध है, वो पन्ना टाइगर रिजर्व जो है, पन्ना नेशनल पार्क भी है। तो बाय वाइल्ड लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से बायोस्फीयर रिजर्व पूरा हमें देखने को मिलता है पन्ना। और सतपुड़ा रेंज में हमें पंचमढ़ी क्षेत्र जो है वो भी देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा बायोडाइवर्सिटी के लिए रिच जाना जाता है। तो ये तीन बायोस्फीयर रिजर्व्स जो हैं, तीन जैव मंडलागार जो है वो यहाँ हमें देखने को मिलते हैं। अगर हम नेशनल पार्क्स की बात करें तो देखिए नेशनल पार्क यहाँ मिलेगा आपको माधव नेशनल पार्क, यहाँ मिलेगा आपको पन्ना नेशनल पार्क, जो अभी मैंने पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व दिखाया था, जो कि हीरो के लिए फेमस है ये जगह। यहाँ देखेंगे आप बांधवगढ़ नेशनल पार्क, उसके दक्षिण में आएंगे तो फॉसिल नेशनल पार्क, उसके दक्षिण में आएंगे कान्हा नेशनल पार्क, और उसके दक्षिण में महाराष्ट्र के बॉर्डर पर पेंच नेशनल पार्क जो है वो आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा सा वेस्ट में जाएंगे आप तो सतपुड़ा नेशनल पार्क जो है वो देखने को मिलेगा। उसके वेस्ट में जाएंगे तो डायनासोर फॉसिल नेशनल पार्क आपको देखने को मिलेगा। नॉर्थ में थोड़ा बढ़ेंगे हम तो वन विहार नेशनल पार्क हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ अगर आप टोटल नेशनल पार्क्स को देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ नेशनल पार्क्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। काफ़ी ज़्यादा नेशनल पार्क जो हैं वो हमें मध्य प्रदेश के अंदर देखने को मिलते हैं। स्टेट्स के हिसाब से अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क जो हैं वो मध्य प्रदेश में हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अगर मैं टाइगर रिजर्व्स की बात करूं तो पन्ना नेशनल पार्क जो हमने देखा था वो अपने आप में एक टाइगर रिजर्व भी है। हमने बांधवगढ़ बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो देखा वो भी अपने आप में एक टाइगर रिजर्व भी है। कान्हा नेशनल पार्क जो हमने देखा वो भी अपने आप में एक टाइगर रिजर्व है। पेंच नेशनल पार्क जो हमने देखा वो भी अपने आप में एक टाइगर रिजर्व है। और सतपुड़ा नेशनल पार्क जो हमने अभी देखा वो भी अपने आप में एक टाइगर रिजर्व है। तो पांच टाइगर रिजर्व्स जो हैं वो भी हमें यहाँ पर मध्य प्रदेश के अंदर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अगर मैं रामसर साइट्स की बात करूं तो मध्य प्रदेश में एक ही रामसर साइट देखने को मिलती है, that is Bhoj wetland. Bhoj wetland जो है, भोज आर्द्र भूमि जो है वो हमें देखने को मिलती है, एक ही रामसर साइट मध्य प्रदेश के अंदर। तो ये हमारी आ, बाकी का जो पार्ट मध्य प्रदेश के बारे में बच गया था वो हमारा यहाँ पर कवर होता है। I hope कि ये सेशन जो है वो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव लगा होगा, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज जो है वो आप लोगों ने गेन किया होगा। ऐसे ही सेशंस जो है वो हमारे आगे कंटिन्यू रहते रहेंगे। अभी हमने लगभग नॉर्थ इंडिया जो है वो कंप्लीट कर लिया है, साउथ इंडिया का काफ़ी सारा पार्ट और वेस्टर्न इंडिया का काफ़ी सारा पार्ट जो है वो हमें कवर करना है, तो हम उसे ऐसे ही आगे आगे के सेशंस में कवर करते रहेंगे। तो आज के सेशन को यहीं करते हैं एंड मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you, thank you everyone.